किसानों के आंदोलन के दौरान एक बार फिर महापंचायत का आयोजन होने जा रहा है। इस महापंचायत में किसानों की मांगों को लेकर बहस होगी और आंदोलन का अगला कदम सामने आएगा। दिल्ली के रामलीला मैदान में होने वाले इस आंदोलन में हरियाणा और पंजाब से पचास हजार से अधिक किसानों के शामिल होने की उम्मीद है। इस दौरान दिल्ली के कई इलाकों में जाम लग सकता है और इसे देखते हुए दिल्ली पुलिस ने ट्रैफिक एडवाइजरी की है। किसानों की मुख्य मांगों में एमएसपी पर गारंटी, किसानों के कर्ज मुकदमे वापस लेने, कर्ज माफी, पेंशन और बिजली की दरों में बढ़ोतरी शामिल है। इस महापंचायत में किसानों को सिर्फ दो बजकर तीस बजे तक कार्यक्रम की इजाजत दी गई है और इसके बाद उन्हें जगह खाली करने का निर्देश भी दिया गया है। इस आंदोलन के दौरान दिल्ली के प्रमुख सड़कों और जंक्शनों पर जाम की संभावना है और इसके लिए बारखंबा रोड, जवाहरलाल नेहरू मार्ग, बहादुर शाह जफर मार्ग, आसफ अली रोड और टोलस्टॉय मार्ग जैसी सड़कों पर एडवाइजरी जारी की गई है। लोगों को सार्वजनिक परिवहन का उपयोग करने का आग्रह किया गया है। इससे पूरे क्षेत्र में यातायात को संभालने में मदद मिलेगी।